Hello student, welcome to FriendsAt PREPARATION YouTube channel. और इस चैनल पर बच्चों मैं लेके आता हूँ, ये जो चैनल है आपका FriendsPreparation, इसमें मैं लेके आता हूँ आपके लिए एजुकेशनल वीडियो रेगुलर बेसिस पे, यानी डेली आपको इस चैनल पर मिलते हैं एजुकेशनल वीडियो। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ClassVI की Maths की बुक से, जिसका कवर पेज आप ये स्क्रीन पर देख रहे हैं। इस बुक से हम लोग करने वाले हैं Chapter6, जो कि है आपका इंटीजर के ऊपर, Integers. और इसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं एक्सरसाइज 6.1। 6.1 का मैंने फर्स्ट पार्ट करवाया था बच्चों, जिसके अंदर मैंने कुछ क्वेश्चन आपको सॉल्व करना बताया था और टॉपिक भी समझाया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा, मिस कर गए हो इसका फर्स्ट पार्ट, तो सबसे पहले तो इसका फर्स्ट पार्ट जरूर देख लेना, ठीक है, ताकि आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। और उसके बाद ये सेकंड पार्ट मैं आज लेके आया हूँ, जिसमें आज हम लोग 6.1 के जो रिमेनिंग क्वेश्चन है उसे आज हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है। चैनल पर नए हो, पहली बार वीडियो को देख रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लो FriendsPreparation, और साथ के साथ जो बेल आइकन होता है बच्चों, सब्सक्राइब जो रेड कलर में लिखा होता है उसके साथ में एक बेल आइकन भी होता है, उसे प्रेस कर लो ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं फिर, ठीक है। अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो भाई लाइक जरूर कर लो, और साथ ही साथ वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन है बच्चों, नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को काफी लिंक मिल जाएंगे, वीडियो की लिंक मिल जाएगी, प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, साथ ही साथ सोशल मीडिया पे मुझे फॉलो कर सकते हो, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में ही है। और साथ के साथ एक टेलीग्राम ग्रुप है मेरा, जहां मैं सारी अपडेट देता रहता हूं आपकी स्टडी से रिलेटेड, उस ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के बच्चों, क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 4 तक मैं ऑलरेडी कंप्लीट करा चुका हूं। आज हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर 5 ऑनवर्ड। तो फिफ्थ क्वेश्चन जो बच्चों आपके सामने है, ये स्क्रीन पे आप देख रहे हो, ये आपका फिफ्थ क्वेश्चन है आपकी एनसीईआरटी बुक से, ठीक है। तो पहले मैं क्वेश्चन रीड करके आपको समझाता हूं कि इसके अंदर करना क्या है। कि following is the list of temperature of 5 places in India on particular day of the year. एक साल के अंदर इंडिया के अंदर, यानी जो हमारी कंट्री है, हमारी कंट्री के अंदर जो 5 डिफरेंट प्लेस है उसके बारे में डिटेल दे रखी है, उसके टेम्परेचर के बारे में। तो देखो बच्चों, यहाँ आपके पास ये टेम्परेचर दिख रहा है और यहाँ आपके पास ये प्लेस दिख रहा है। तो बच्चों जो प्लेस है ये तो आपका कॉलम 1 हो गया, ठीक है, अगर हम इसे कॉलम में कन्वर्ट कर दें, और ये टेम्परेचर जो दिख रहा है ये आपका कॉलम 2 दिख रहा है। तो ये फर्स्ट सिटी है आपके पास सियाचिन, सेकेंड आप प्लेस जो ये सिटी बोल लीजिए Shimla, third place Ahmedabad, fourth place Delhi और फिफ्थ प्लेस श्रीनगर। और इन सबका टेम्परेचर आपके सामने दिख रहा है वन बाई वन, ठीक है। अब एक बात आपको ये और ध्यान में रखना है, दो वर्ड है इसके अंदर, एक तो बिलो लिखा हुआ है, एक अबोव लिखा है। बिलो का मतलब डाउन, यानी कि इन डिक्रीज होगी, ठीक है, नीचे जाना है हमें। और जब अबव की बात की जाएगी तब हमें टेम्परेचर क्या करना है, ऊपर की तरफ ले जाना है, ठीक है। तो देखो भाई, अब जो ये सियाचिन है, सियाचिन का टेम्परेचर आपके पास गिवन है कि 10 डिग्री Celsius below zero degree, यानी कि अगर जीरो है, जीरो से नीचे आपको लेके जाना है। जैसे अब ये NumberLine आप देख रहे हो तो यहाँ पे जीरो की लोकेशन है, तो भाई ये क्या बोल रहा है, टेन डिग्री बिलो, तो यानी कि नेगेटिव की तरफ आपको मूव करना है, ठीक है। अगर अबव बोले तो पॉजिटिव की तरफ मूव कर लोगे, ये आपको ध्यान रखना है। तो सियाचिन का ये रहा बिलो में है, शिमला का भी बिलो में है यानी माइनस में टेम्परेचर है। अहमदाबाद का टेम्परेचर आपके पास अबव यानी कि प्लस में है, यानी कि राइट साइड मूव करोगे आप। उसके बाद दिल्ली का टेम्परेचर भी प्लस में है, पॉजिटिव है, तो यानी कि अबव लिखा हुआ है आपके पास, तो ये भी राइट साइड मूव करोगे। और उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास श्रीनगर, तो श्रीनगर का टेम्परेचर भी बिलो लिखा हुआ है कि फाइव डिग्री सेल्सियस। ये जो साइन है ना बच्चों, जीरो सा बना हुआ है, ये देखो मैं यहाँ लिखता हूँ टू के ऊपर देखो जीरो ऐसा बना हुआ है, तो टू डिग्री हो गया। अगर मान लो ये ट्वेंटी के ऊपर ऐसे छोटा सा बन जाए तो ट्वेंटी डिग्री, यानी कि डिग्री के लिए ये साइन यूज किया जा रहा है। और सी फॉर सेल्सियस है, यानी कि श्रीनगर का जो टेम्परेचर है वो है आपका फाइव डिग्री सेल्सियस, ठीक है। I hope ये इसको रीड करना आ गया होगा, इसके अंदर क्या बोला जा रहा है। अब देखो इसका जो फर्स्ट पार्ट है बच्चों, उसमें आपसे बोला जा रहा है write the temperature of these place in the form of integer. Integer के फॉर्म में आपको ये जो ब्लैंक स्पेस है यहां आपको लिखना है। In in the blank column, ये जो ब्लैंक कॉलम है बच्चों यहां इसका आंसर लिखना है। चलो पहले फर्स्ट पार्ट करते हैं, बाकी रिमेनिंग पार्ट करेंगे बाद में। तो फर्स्ट पार्ट में जो बच्चों टेम्परेचर के बारे में बोला गया कि टेन डिग्री बिलो, तो क्या लिखोगे, माइनस टेन डिग्री सेल्सियस, ठीक है, सिंपल है, ठीक है। क्या बोला, minus ten degree Celsius, simple आप लिख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास जो है यहां पे भी कर सकते हो माइनस टेन डिग्री सेल्सियस, और इसका क्या बिलो बोला जा रहा है तो लिखोगे माइनस टू डिग्री सेल्सियस, ये हो गया शिमला का। और अहमदाबाद का लिखना है हमें तो भी अबव बोला है, तो अबव के लिए प्लस का साइन लगा भी सकते हो, नहीं भी लगा सकते हो, लेकिन माइनस का साइन लगाना मैंडेटरी है, बहुत जरूरी है। तो लिख सकते हो थर्टी डिग्री सेल्सियस, उसके बाद ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस लिख सकते हो, और उसके बाद अगेन बिलो आ गया तो माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस। देखो एक बार और मैंने इस आंसर को यहां लिखा है, आप यहां भी देख सकते हो, ये देखो यहां भी आप इसे देख सकते हो, ठीक है। तो जो जब जहां पे भी बिलो लिखा हुआ था बच्चों, बिलो की मीनिंग क्या होगी, मैंने माइनस में लगा दिया, और जहां भी अबव लिखा हुआ था अबव, तो अबव जहां भी वहां मैंने क्या किया, प्लस साइन लगा दिया, बाकी एज it is आपका ये आंसर आ गया। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि मैं क्या बताना चाह रहा हूं। बिलो का मतलब माइनस साइन लगाना है, और जब अबव की बात की जा रही है तो मैंने प्लस साइन यहां पे लगा दिया है। तो ये था बच्चों इसका फर्स्ट पार्ट। अब देखते हैं नेक्स्ट पार्ट। नेक्स्ट पार्ट में आपसे पूछा जा रहा है कि following is the NumberLine. अब ये आपके पास एक NumberLine है, following is the number line representing the temperature in degree Celsius. और इसके अंदर क्या रिप्रेजेंट करना है हमें, डिग्री सेल्सियस में टेम्परेचर रिप्रेजेंट करना है। आपसे बोला जा रहा है plot the name of the city अगेंस्ट इट्स टेम्परेचर। जो भी जिस सिटी का टेम्परेचर है, ये जो आपके पास प्लेस गिवन है ना, सियाचिन, शिमला, अहमदाबाद, दिल्ली और श्रीनगर, ये जो बच्चों प्लेस गिवन है, इन सब प्लेस का आपको लोकेट करना है, यानी प्लॉट करना है, मार्क करना है। जैसे सियाचिन है तो सियाचिन का क्या है, माइनस टेन डिग्री, तो देखो माइनस टेन कहाँ जाएगा, ये देखो यहाँ आ जाएगा, <coughs> तो माइनस टेन यहाँ आ गया। उसके बाद देखो ये क्या, बिलो, बिलो टू डिग्री यानी कि माइनस टू, तो माइनस टू देखो जीरो ये ना, जीरो के बाद वन टू यहाँ आ जाएगा। तो इस तरह से सबका लोकेशन करना है। कैसे, जरा इधर देखो। तो बच्चों ये हम कर रहे हैं इसका बी पार्ट। तो देखो मैंने ये शिमला, शिमला क्या है माइनस टू, तो माइनस टू ये देखो यहाँ तो छोटा सा यहाँ ये बनेगा, ये माइनस टू हो गया, ठीक है, यहाँ इसकी लोकेशन। और उसके बाद श्रीनगर, श्रीनगर क्या है माइनस फाइव है, तो ये देखो माइनस फाइव बच्चों यहाँ, ये सर्कल नहीं बनाना है आपको, ये मैं समझाने के लिए यूज कर रहा हूँ। सियाचिन का टेम्परेचर कितना था, माइनस टेन था, तो देखो टेन के ऊपर इसे मार्क करके इधर ऐसे लिख सकते हो। और दिल्ली का तो पॉजिटिव में प्लस में ट्वेंटी डिग्री है, तो जहां पे ट्वेंटी है वहां पे ऐसे कर देंगे। उसके बाद अहमदाबाद का बोला जा रहा था आपसे प्लस थर्टी डिग्री है, तो प्लस थर्टी डिग्री यानी कि ये है प्लस थर्टी डिग्री, और यहाँ आप इसे मार्क कर सकते हो। तो आपने करना क्या है, वीडियो को पॉज करना है, एक लाइन ड्रॉ करना है इस तरीके से, और उसके बाद स्केल की हेल्प से इसे ऐसे करके मार्क करोगे, ठीक है, और उसके बाद ये पॉइंट प्लॉट कर दोगे। और जितने भी ये सिटी है, प्लेस है, इन सबके नाम भी आप लोगों को लिख देना है। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा इस क्वेश्चन के अंदर करना क्या है। हमें एक लाइन ड्रॉ करनी है, NumberLine ड्रॉ करनी है, जिसके अंदर लेफ्ट साइड में नेगेटिव नंबर होंगे, राइट साइड में पॉजिटिव नंबर होंगे, अब बिल्कुल बीच में क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। उसके बाद ये आप ये पॉइंट प्लॉट कर दोगे इसके अंदर, ठीक है। चलो अब देखते हैं सी पार्ट। तो सी पार्ट में आपसे क्या पूछा जा रहा है, तो सी पार्ट में आपसे पूछा जा रहा है which is the coolest place. Coolest place का मतलब है सबसे ज्यादा ठंड कहां पे होगी, जहां पर टेम्परेचर सबसे कम होगी वहां सबसे ज्यादा ठंड होगी। और सबसे कम टेम्परेचर का मतलब है जो सबसे ज्यादा नेगेटिव में आपको दिख रहा है। अब नेगेटिव की बात करें तो देखो सियाचिन, देखो सियाचिन में क्या है, माइनस टेन है, सबसे कम है भाई, सबसे कम का है। देखो हम लोगों ने अभी NumberLine भी बनाया था ना, उससे भी देख सकते हैं हम लोग। ये देखो तो सबसे कम टेम्परेचर का है सियाचिन के अंदर सबसे कम टेम्परेचर है। और सबसे ज्यादा टेम्परेचर कहाँ पे है, हाई टेम्परेचर, वह है अहमदाबाद के अंदर है। तो आप लिख सकते हो कि भी Siachen is the coolest place. Siachen क्या है, कूलेस्ट प्लेस है, सबसे ठंडा टेम्परेचर वाला प्लेस है, यानी कि यहाँ पे बर्फ जमती है, ठीक है। और नेक्स्ट जो डी पार्ट है बच्चों, उसमें आपसे पूछा जा रहा है write the name of the place where the temperature are above ten degree Celsius, यानी कि टेन डिग्री से जो ज्यादा टेम्परेचर जहां पे, उस प्लेस का आपको नाम बताना है। चलो भाई एक बार और वो NumberLine देख लेते हैं, जो टेम्परेचर लाइन है टेन डिग्री से ज्यादा। अब टेन डिग्री तो देखो ये है, ये 10 डिग्री है, इससे ज्यादा तो देखो दिल्ली, दिल्ली का कितना है, 20 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। एक मिनट दोबारा लिखता हूं, हम्म, दिल्ली का कितना है, 20 डिग्री सेल्सियस है, और अहमदाबाद का कितना है, 30 डिग्री सेल्सियस। यानी कि ये दोनों 20 डिग्री सेल्सियस भी और 30 डिग्री सेल्सियस भी, दोनों क्या है, ज्यादा है भाई 10 डिग्री सेल्सियस से। तो आप आंसर लिख सकते हो कि Ahmedabad and Delhi are the place where the temperatures are above 10 degree Celsius. 10 degree Celsius से जो ज्यादा टेम्परेचर वाले जो प्लेस है वो दिल्ली एंड अहमदाबाद है, ठीक है। यहाँ पे ज्यादा टेम्परेचर है 10 डिग्री सेल्सियस से, ठीक है। तो आई होप क्लियर हो गया होगा कि भी इस क्वेश्चन में आपसे टेम्परेचर के बारे में बहुत अच्छे से हर एक चीज पूछी जा रही थी और वन बाय वन मैंने आपको सारी चीजें एक्सप्लेन कर दी, ठीक है। चलो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ठीक है बच्चों, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 है आपके लिए ये। तो 6 क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है, in each of the following pair which number is to the right of the other on the NumberLine. तो पहले एक बेसिक कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं, वो समझो। ये देखो, मैं एक NumberLine ड्रॉ करता हूं पहले आपको समझाने के लिए, ठीक है। एक नंबर ये मैं समझाने के लिए यूज कर रहा हूं, मतलब जरूरी नहीं है आपको ड्रॉ करना, बस समझ लो एक बार कि NumberLine और उसके कॉन्सेप्ट को। मान लो ये एक NumberLine है बच्चों, ठीक है। अभी क्वेश्चन बाद में बताऊंगा, पहले कॉन्सेप्ट समझो, ठीक है। इधर होता है पॉजिटिव नंबर, ठीक है। इंटीजर का जो NumberLine होता है, इधर इंटीजर मैं लिख देता हूं आपको समझने के लिए, एक बात और ध्यान में, कहीं रफ में इसे ड्रॉ करके रख भी सकते हो आप, ठीक है। तो इंटीजर जितने भी होते हैं उसके रिगार्डिंग में NumberLine समझा रहा हूं। पॉजिटिव नंबर हमेशा राइट साइड में होता है, ठीक है, और लेफ्ट साइड में होता है हमारा नेगेटिव नंबर, ये आपको याद रखना है। उसका बीच में क्या होता है, जीरो होता है। और नंबर कैसे स्टार्ट होता है, इधर देखो, plus one, plus two, plus three, plus four, plus five, plus six, इस तरह से चलता रहता है। यानी कि प्लस वन लिखोगे, प्लस टू लिखोगे, प्लस साइन हम लोग यूजली लगाते नहीं है। और इधर आपका नेगेटिव नंबर यानी कि minus one, minus two, minus three, इस तरह से। यानी कि आप ये बोल सकते हो राइट साइड जब आप शिफ्ट करोगे तो प्लस करते हैं हम लोग, और जब हम लेफ्ट साइड शिफ्ट करते हैं बच्चे तो माइनस करते हैं, ठीक है, ये याद रखना आपने। और नेगेटिव जो, जो लेफ्ट साइड में जो नंबर होते हैं वो छोटे होते हैं, यानी कि स्मॉलर होते हैं, और जो राइट साइड जो नंबर होंगे वो ग्रेटर होंगे, बड़े होंगे। तो आई होप आपको ये सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर नहीं हुआ तो थोड़ा वीडियो को पीछे ले जाके एक बार जरूर देखो। अच्छा, अब आ जाओ क्वेश्चन के अंदर। क्वेश्चन के अंदर पूछा क्या जा रहा है, तो क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है in each of the following pair which number is to be the right of right of the other on the NumberLine. यानी कि आपको ये बताना है, ये जो पेयर दे रखा है सबके अंदर, आपको राइट साइड में कौन सा नंबर आएगा वो बताना है। कौन सा राइट साइड में कौन सा आएगा। अब राइट की पहचान मैंने कैसे बताई आपको, राइट की साइड होता है जो ग्रेटर होता है। राइट का मतलब यहां पे NumberLine में क्या है, जो ग्रेटर नंबर है, जो बड़ा नंबर, ग्रेटर, बिगर, इस तरह से आपको याद रखना है। जो भी नंबर ग्रेटर है, बिगर है, वो राइट साइड में, और जो स्मॉलर है, स्मॉलर नंबर है, लीस्ट है, छोटा है, वो लेफ्ट साइड में आता है। ठीक है बच्चों, अब देखो, अब आपके पास ये है टू और नाइन। अब मैं पूछूं टू और नाइन में बड़ा नंबर कौन है, बहुत इजीली आंसर दे दोगे कि sir nine is greater than two. देखो यहां लिखा है ना मैंने कि nine is greater than two, simple सा आंसर है तो, तो आप लिख सकते हो nine lies to the right on the NumberLine. जो नाइन है वो NumberLine में राइट की तरफ होगा। इजी है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट देखो बी पार्ट। बी पार्ट में आपके पास है minus three and minus eight. अब यहां से कंफ्यूजन स्टार्ट हो गई भाई, कैसे जरा देखो भाई। मान लो ये जीरो है आपके पास, ठीक है, इधर पॉजिटिव नंबर है, इधर नेगेटिव। तो पहले आता है माइनस वन, फिर आता है माइनस टू, फिर आता है माइनस थ्री, ठीक है, अब क्लियर हो गया होगा। फिर आता है माइनस फोर, माइनस फाइव, फिर माइनस सिक्स, माइनस सेवन और फिर माइनस एट। अब ये बताओ राइट साइड में कौन सा है, तो आपको दिख गया भाई राइट साइड में क्या है, माइनस थ्री राइट साइड में, ठीक है। तो नेगेटिव नंबर में उल्टा होता है भाई, तो यानी कि आप ये बोल सकते हो कि minus three is greater than minus eight, ठीक है। माइनस थ्री क्या है, बड़ा है अगर हम बात करें माइनस एट से, माइनस की बात कर रहा हूं, नेगेटिव की बात कर रहा हूं। तो आप आंसर लिखोगे कि minus three lies right on the NumberLine, यानी कि NumberLine के राइट साइड में कौन सा नंबर आएगा, माइनस थ्री आएगा इन दोनों पेयर में, ठीक है। अब उसके बाद जीरो और माइनस वन की बात की जा रही, वेरी सिंपल, ये NumberLine है। अब ये देखो जीरो ये रहा, एक और नंबर छोटा सा बना लेते हैं NumberLine, ठीक है। ये देखो ये जीरो है, जीरो के इधर आता है ना माइनस वन और इधर तो प्लस वन आता है। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि भी राइट साइड में कौन होगा, जीरो होगा या माइनस वन? ऑब्वियस है जीरो होगा, क्योंकि zero is greater than minus one. ये कंडीशन भी आपको लिखनी है हर एक आंसर में कि zero is greater than minus one. Zero क्या है, माइनस वन से ग्रेटर है बच्चों। जब माइनस वन से ग्रेटर है तो इस वजह से आप बोल सकते हो कि ये माइनस वन से ग्रेटर होने की वजह से जीरो इसके राइट साइड में आएगा, ठीक है। किस साइड में आएगा, राइट साइड में आएगा। अच्छा, आप सोच रहे हो सर आप बड़ा छोटा छोटा बता रहे हो, एक बार रफ करके बताओ, है ना। तो मैं ऐसा करता हूँ डी ई एफ जो है इन तीनों पोर्शन को, इनको रफ करके समझाता हूँ आपको। एक मिनट में पहले इसे रफ कर लेता हूँ। तो बच्चों अब मैंने इसको कर दिया रफ, अब आपके लिए थोड़ा ईजी हो जाएगा समझने के लिए, ठीक है। अब हम करते हैं डी पार्ट। डी में आपसे बोला जा रहा है कि माइनस इलेवन और माइनस टेन के बारे में बताओ, ठीक है भाई। NumberLine ड्रॉ करके समझते हैं। ये आपका जीरो आ गया, वन टू थ्री फोर इस तरह लिखोगे तो यहाँ पे क्या कहीं पे एक जगह आ जाएगा माइनस टेन आ जाएगा, उसके बाद आएगा माइनस इलेवन, ठीक है। तो आपका जो माइनस टेन है वो किधर है, राइट साइड में। इसका मतलब ये हुआ कि भी एक मिनट एक मिनट एक मिनट थोड़ा सा नंबर चेक करते हैं भाई, माइनस टेन नहीं है भाई यहाँ पे, यहाँ पे तो भाई प्लस टेन है। चलो कोई बात नहीं, ये माइनस इलेवन ये रहा, माइनस टेन ये रहा। अब अगर हम प्लस टेन को बनाना चाहेंगे तो वन टू थ्री फोर फाइव, यानी कि इस तरफ आपका प्लस टेन आ जाएगा। यानी कि आप ये बोल सकते हो कि plus ten is greater than minus eleven, ठीक है, कि प्लस वाला नंबर हमेशा है बच्चों माइनस वाले नंबर से ग्रेटर होता है। तो यानी कि राइट साइड में कौन सा नंबर आ रहा है, प्लस टेन आ रहा है, ठीक है, प्लस टेन राइट साइड में आ रहा है। तो आप लिख सकते हो कि टेन या फिर प्लस टेन भी लिख सकते हो, टेन भी लिख सकते हो, lies to the right of the NumberLine. वो कहाँ लाई करेगा, एडजस्ट कहाँ पे करेगा, राइट साइड में। इसे हम ड्रॉ करेंगे, ठीक है। चलो अब मैं इसे रफ कर देता हूँ। हम्म, अब देखो इसके बाद ई पार्ट देखो बच्चों, तो ई पार्ट में आपसे बोला जा रहा है कि भाई माइनस सिक्स और प्लस सिक्स के बारे में बताऊं, ठीक है भाई। ये हो गई NumberLine और ये आपका जीरो हो जाएगा। तो वन टू थ्री फोर ऐसे अगर काउंटिंग करोगे प्लस वाली तो सिक्स तो इधर आ जाएगा राइट साइड में और माइनस सिक्स बच्चों इधर आ जाएगा, ठीक है। प्लस सिक्स राइट साइड में आ जाएगा, माइनस सिक्स लेफ्ट साइड में आ जाएगा। यानी कि आप ये बोल सकते हो कि plus six is greater than minus six, plus six जो है बच्चों वो ग्रेटर होता है माइनस सिक्स से। देखो मैंने यहाँ कंडीशन लिख भी दिया है, ठीक है, ये लिख दिया है। तो आप लिख सकते हो कि भी प्लस सिक्स जो है आपके पास, plus six lies to the right on the NumberLine. Plus six कहाँ होगा, वो राइट साइड के अंदर होगा। और लास्ट में आपके पास है प्लस वन और माइनस हंड्रेड, ठीक है भाई। एक और NumberLine ड्रॉ कर लेते हैं। ये आ गया आपके पास जीरो, अभी जीरो के बाद इधर प्लस वन हो जाएगा, ठीक है, और माइनस वन किधर होगा, माइनस की तरफ होगा, यानी कि इधर कहीं जाके वन टू थ्री करते करते जाके माइनस हंड्रेड आएगा। तो अब बड़ा नंबर कौन सा है, प्लस वन बड़ा है भाई, ठीक है, बड़ा नंबर कौन सा है, प्लस वन बड़ा है। तो देखो मैंने यहाँ कंडीशन लिख भी दिया आप लोगों के लिए, क्या लिखा है कि plus one is greater than minus hundred, ठीक है, ये कंडीशन मैंने बच्चों यहाँ लिख दिया है। और इस तरह से आप बोल सकते हो कि one lies to the right on the NumberLine, ठीक है। तो ये हो गया आपका बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन की सेवन में आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो सेवन के अंदर बच्चों आपसे पूछा जा रहा है कि write all the integer between the given pair. अब पेयर, ये सो पेयर में जो आपके पास ये टू टू नंबर दे रखे हैं ना, सबके अंदर दो नंबर दे रखे हैं, इन दोनों नंबर के बीच में जितने भी नंबर आते हैं वो सारे नंबर आपको लिख देने हैं, ठीक है। और ये कैसे लिखने हैं, तो देखो ब्रैकेट में एक चीज और मेंशन है आपके पास, write them in increasing order. Increasing order का मतलब ये होता है जो स्मॉलर होता है वो सबसे आगे होता है, ठीक है, और जो बिगर होता है वो सबसे बाद में आता है। बिगर जो होता है या लार्जेस्ट या बिगर आप बोल लो, बिगर कह लो, लार्जेस्ट कह लो, ठीक है, ये बाद में आता है, पहले छोटा आता है। स्कूल में भी असेंबली में लगते हैं ना कि भाई असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो असेंडिंग ऑर्डर या इंक्रीजिंग ऑर्डर में क्या होता है, पहले छोटा आगे आता है, बड़ा बाद में आता है, ठीक है। अच्छा, तो फर्स्ट पेयर है बच्चों ए पार्ट में देखो जीरो और माइनस सेवन, ठीक है। तो इसमें जो बच्चों जीरो है, जीरो बड़ा नंबर है, माइनस सेवन छोटा नंबर है, ठीक है। ये अगर मैं NumberLine इस तरह ड्रॉ करूं तो भाई माइनस सेवन इधर आएगा और जीरो इधर आएगा। अब इनके बीच का नंबर यानी कि minus six, minus five, minus four, minus three, minus two, minus one. तो देखो मैंने ये आंसर लिखा है कि minus six, minus five, minus four, minus three, minus two, minus one. तो ये नंबर है जो कि NumberLine में जीरो और माइनस सेवन के बीच में आ जाएंगे, ठीक है बच्चों। तो ये इसका आंसर आप लोग लिख सकते हो।
तो I hope आपको ये वाला पार्ट क्लियर हो गया होगा। अच्छा, अब देखते हैं नेक्स्ट बी पार्ट देखते हैं। अच्छा, पहले मैं इसको रफ कर देता हूं थोड़ा सा। हाँ, अब देखो बी पार्ट। बी पार्ट में आपसे बोला जा रहा है कि माइनस फोर और प्लस फोर के बीच के नंबर लिखो। लो भाई, अगेन एक NumberLine ड्रॉ कर लेते हैं। बीच में जीरो हो गया, इधर भाई फोर हो गया, प्लस फोर इधर हो जाएगा और माइनस फोर इधर हो जाएगा, इनके बीच का नंबर। तो भाई पहले इसको लिख लेते हैं, वन टू थ्री ये नंबर आएगा, और इधर क्या आएगा, minus one minus two minus three, यानी कि छोटे से स्टार्ट करना है। तो छोटा नंबर यहाँ पे क्या है, इनके बीच का, इनके बीच के नंबर कौन कौन से हैं, माइनस थ्री से लेकर के प्लस थ्री के नंबर है बच्चों इनके बीच में। तो सबसे पहला नंबर क्या आ रहा है, माइनस थ्री आ रहा है। तो देखो minus three minus two minus one zero, zero के बाद वन टू थ्री, ये मैंने यहां से उठा के यहां लिख दिया। अगर आपको NumberLine समझ में आ गया तो ये सारे क्वेश्चन आप इजीली कर सकते हो। अच्छा, अब देखते हैं सी पार्ट। अब मैं इसे रफ कर रहा हूं, ठीक है। तो सी पार्ट में बच्चों आपसे बोला जा रहा है कि माइनस एट और माइनस फिफ्टीन। लो भाई एक और क्वेश्चन है। ये जीरो मान लेते हैं यहां पर है, थोड़ा इधर करके बना लेते हैं। माइनस एट आपके पास इधर आ जाएगा, और उसके बाद माइनस एट के बाद minus nine, minus ten, minus eleven, minus twelve, minus thirteen और माइनस फोर्टीन, और उसके बाद आ जाएगा आपके पास माइनस फिफ्टीन, यानी कि माइनस एट से लेकर के माइनस फिफ्टीन के बीच का नंबर, ठीक है। तो भाई एट तो आपका ये वाला हो गया माइनस एट, और माइनस फिफ्टीन ये हो गया बच्चों आपका। तो बीच में क्या क्या नंबर बचे, minus fourteen, minus thirteen, minus twelve, minus eleven, ये नंबर बचे, ठीक है। तो ये सारे नंबर हमें लिख देने हैं। तो सबसे छोटा नंबर माइनस फोर्टीन है बच्चों, जो लेफ्ट की तरफ है, ठीक है। मैंने बताया था ना स्मॉलर नंबर इधर होता है और ग्रेटर नंबर इधर होता है, यानी कि लेफ्ट की तरफ सबसे स्मॉलेस्ट नंबर होता है। तो लिखेंगे minus fourteen, minus thirteen, minus twelve, minus eleven, minus ten और लास्ट में आपका आ जाएगा माइनस नाइन, जो इनके बीच में आप ये NumberLine में इनको देख भी सकते हो, ठीक है। तो ये आपके हो गए भाई माइनस एट और माइनस फिफ्टीन के बीच में कौन कौन से नंबर आते हैं, यानी जिस इंटीजर की हम बात कर रहे हैं। अच्छा, अब देखते हैं बच्चों लास्ट पार्ट, डी पार्ट। तो पहले इसको मैं रफ कर देता हूं, और हाँ वीडियो पॉज करके आप इसको नोट कर सकते हो भाई। आप कहोगे सर आप बीच में रफ कर देते हो, हम लिख नहीं पा रहे हैं, तो सिंपल सा सोल्यूशन है भाई, वीडियो पॉज करो और लिख लो, ठीक है। अच्छा, अब देखो भाई डी पार्ट देखो। तो डी पार्ट में आपसे बच्चे बोला जा रहा है कि भाई माइनस थर्टी और माइनस ट्वेंटी थ्री के बीच में लिखो। तो ये जीरो हो गया, मान लेते हैं भाई माइनस ट्वेंटी थ्री यहाँ पे आ जाएगा। अब थर्टी तक जाते हैं तो ट्वेंटी थ्री के बाद माइनस ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव ऊपर लिख देता हूँ, minus twenty five, twenty six, twenty seven और फिर उसके बाद ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट के बाद ये ट्वेंटी नाइन, ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी नाइन और नीचे लिख देता हूँ माइनस थर्टी। तो बच्चों ये नंबर आ गया आपके पास। अच्छा, अब हमें क्या करना है भाई, लेफ्ट साइड से लिखना स्टार्ट करना है। थर्टी नहीं लिखेंगे हम लोग और थर्टी के अलावा माइनस ट्वेंटी थ्री भी नहीं लिखेंगे। तो बीच में कौन कौन से नंबर है, minus twenty nine, ठीक है, minus twenty nine, minus twenty eight, minus twenty seven, फिर माइनस ट्वेंटी सेवन के बाद माइनस ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी फाइव और माइनस ट्वेंटी फोर। तो ये नंबर आपके पास आ गए जो कि इंटीजर है बिटवीन माइनस थर्टी और माइनस ट्वेंटी थ्री के बीच में। ठीक है बच्चों, तो भाई ये आपका क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया। हाँ, बेटर ये है कि अगर आप NumberLine ड्रॉ करके करो तो आपको पूरे में से पूरे मार्क्स मिलेंगे, आपके मार्क्स कहीं पे कट ही नहीं सकते। ठीक है, तो आप इस क्वेश्चन का आंसर करते टाइम एक पेंसिल से थोड़ा सा रफ डायग्राम में इस तरह से आप NumberLine भी ड्रॉ कर दोगे तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। ठीक है, चलो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट में आपसे पूछा जा रहा है बच्चों, जरा देखो पहले क्या है। <coughs> Write all four negative integer, write four negative integer greater than minus twenty, यानी कि माइनस ट्वेंटी से जो नंबर बड़ा है वो नंबर आपको लिखने हैं। इंटीजर, कौन सा इंटीजर लिखना है आपको? माइनस वाला लिखना है। इसने ये बोला कि प्लस वाला नहीं लिखोगे आप, कौन सा लिखोगे? माइनस वाला लिखोगे। नेगेटिव यानी कि माइनस, माइनस वाला। तो ठीक है भाई, एक बार NumberLine ड्रॉ करके मैं समझा देता हूँ भाई। ठीक है, ये देखो, ये NumberLine में मैंने ये जीरो बनाया बीच में, इधर तो वन टू थ्री प्लस में चलेगा और इधर माइनस में चलेगा। मान लो भाई माइनस ट्वेंटी इधर है, उसके बाद क्या आएगा, माइनस नाइनटीन इधर आ जाएगा, फिर माइनस एटीन आ जाएगा इधर, फिर माइनस सेवनटीन आ जाएगा, माइनस सिक्सटीन आ जाएगा। इस तरह से सारे नंबर बीच बीच में आते जाके फिर भाई माइनस वन भी आ जाएगा, फिर जीरो आ जाएगा, है ना। तो यानी कि इससे ग्रेटर, ग्रेटर का मतलब है भी इससे बड़ा नंबर क्या होगा, जो इसके राइट साइड में होगा। तो इसके ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी के, इसको रफ करता हूं दोबारा समझाते हैं भाई। तो भाई माइनस ट्वेंटी से, ठीक है बच्चों, माइनस ट्वेंटी के राइट साइड में क्या होगा, माइनस ट्वेंटी के राइट साइड में होगा माइनस नाइनटीन हो जाएगा, माइनस एटीन हो जाएगा, माइनस सेवनटीन हो जाएगा, माइनस सिक्सटीन हो जाएगा, माइनस फिफ्टीन हो जाएगा, माइनस फोर्टीन हो जाएगा। ये नंबर होंगे। और हमें ऐसे कितने नंबर लिखने हैं, फोर नंबर लिखने हैं, पार्ट ए में बोला जा रहा है। ठीक है भाई, ट्वेंटी के बाद फोर नंबर लिखना स्टार्ट कर दो। फर्स्ट नंबर क्या आएगा, माइनस नाइनटीन आ गया। सेकंड नंबर क्या है, माइनस एटीन आ गया। थर्ड नंबर क्या है, माइनस सेवनटीन आ गया। फोर्थ क्या है हमारे पास, माइनस सिक्सटीन आ गया। अब क्वेश्चन में फोर नंबर ही पूछा गया है, फोर तक ही लिखना है आपको। ज्यादा अगर पूछा जाता कि फाइव नंबर लिखो, सिक्स लिखो, तो आप लिखते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में आपसे कितने बोले गए हैं, फोर बोला गया है। तो आप लोग क्या करोगे बच्चों, फोर नंबर ही लिखोगे इसके अंदर। ठीक है, तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट, इसका बी पार्ट देखते हैं कि बी पार्ट में आपसे क्या बोला जा रहा है क्वेश्चन नंबर एट के अंदर, बी पार्ट के अंदर। तो पहले तो क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। इसमें आपसे बोला जा रहा है write four integer less than minus ten, यानी कि माइनस टेन से फोर इंटीजर आपको ऐसे लिखने हैं जो इसके लेस देन है। लेस देन का मतलब है जो इससे छोटे हैं। तो भाई एक बार याद करो, ये NumberLine है आपके पास, लेफ्ट साइड में स्मॉलर होता है, ठीक है, लेफ्ट साइड में क्या होता है, स्मॉलर होता है, लेस देन होता है, और राइट साइड में क्या होता है, ग्रेटर होता है, ठीक है, ग्रेटर होता है, बिगर होता है। आप इस तरह से आपको याद रखना है, ठीक है। तो पहले भाई एक NumberLine ड्रॉ कर लेते हैं। ये आ गया आपके पास NumberLine. कौन सा नंबर प्लॉट करना है हमें, माइनस टेन करना है। तो ये देखो बच्चों, ये, ये हमें क्या करते हैं, यहाँ पे माइनस टेन ड्रॉ कर लेते हैं। अच्छा, उसके बाद हमें क्या करना है कि भाई इससे लेस देन, इससे लेस देन का मतलब है कि भाई जो इसके लेफ्ट साइड में जाएगा, तो माइनस टेन के बाद क्या आता है, माइनस इलेवन आता है। इससे लेफ्ट, लेफ्ट की तरफ जाना है, स्मॉलर का मतलब लेफ्ट की तरफ मूव करना है। टेन के बाद इलेवन, इलेवन के माइनस के बाद माइनस ट्वेल्व आता है, माइनस ट्वेल्व के बाद माइनस थर्टीन हो गया, फिर माइनस फोर्टीन आ जाएगा, फिर माइनस फिफ्टीन आ जाएगा, और नेक्स्ट आपके पास माइनस सिक्सटीन आ जाएगा। तो ये वो नंबर है जो कि माइनस टेन के भाई लेफ्ट साइड में आएंगे। माइनस टेन है, प्लस टेन नहीं है, याद रखना, ठीक है। माइनस टेन है, ये देखो मैं एक सर्कल बना देता हूँ, याद रहे आपको। तो भाई कितने नंबर लिखने हैं, फोर नंबर लिखने हैं। चलो भाई टेन तो लिखेंगे नहीं हम, टेन के बाद वाले नंबर, तो minus eleven, minus twelve, minus thirteen and minus fourteen. तो बच्चों आंसर क्या हो गया, minus eleven, minus twelve, minus thirteen, minus fourteen are the integers less than minus ten. Minus ten से जो लेस है वो कौन कौन से नंबर है, minus eleven, minus twelve, minus thirteen, minus fourteen. तो इस तरह बच्चों आप इसका आंसर कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर एट कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं कि नाइन में आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो पहले एक बार क्वेश्चन को समझ लेते हैं, रीड कर लेते हैं, फिर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में आपसे बच्चों बोला जा रहा है for, for the following statement write true, true के लिए ब्रैकेट में बोला जा रहा है आप टी भी यूज कर सकते हो, फॉल्स के लिए आप एफ यूज करोगे if the statement is false. अच्छा, अगर कोई स्टेटमेंट ट्रू है यानी कि करेक्ट है तो आप टी भी यूज कर सकते हो या फिर T R U E true लिख सकते हो। अगर स्टेटमेंट गलत है, फॉल्स है, तो आप कैपिटल एफ यूज कर सकते हो या फिर फॉल्स लिख सकते हो, ठीक है। चलो चेक करते हैं वन बाय वन स्टेटमेंट। तो बच्चों फर्स्ट स्टेटमेंट है आपके पास minus eight is to be the right of <coughs> minus ten. Minus ten जो है वो क्या, माइनस टेन और माइनस एट के बारे में बोला जा रहा है कि माइनस एट जो है वो राइट साइड में होगा। अच्छा देख लेते हैं भाई, ये आ गया माइनस एट, ठीक है, फिर आएगा माइनस नाइन और आएगा माइनस टेन आएगा। तो भाई राइट साइड में कौन सा नंबर है, राइट साइड में एट है, माइनस एट है, ठीक है। तो भाई ये बात सही है, बिल्कुल सही बात है। तो ये आपका स्टेटमेंट क्या हो गया, ट्रू हो गया। आप लिख सकते हो कि minus eight is greater than minus ten. देखो मैंने यहाँ लिख भी दिया आप लोगों के लिए कि minus eight is greater than minus ten. अच्छा अब देखते हैं next second statement B. B में बच्चों आपसे बोला जा रहा है कि minus hundred is the right of minus fifty.
अच्छा, माइनस हंड्रेड और फिफ्टी के बारे में, तो माइनस फिफ्टी तो बच्चों इधर आ जाएगा, फिर मान लेते हैं माइनस सिक्सटी आ जाएगा, फिर मान लेते हैं माइनस सेवेंटी आ गया, और फिर मान लेते हैं माइनस एटी यहाँ पे आ गया, एटी के बाद माइनस नाइन्टी आ जाएगा, फिर माइनस नाइन्टी के बाद माइनस हंड्रेड आ गया। अच्छा, अब आ जाओ क्वेश्चन में दोबारा भी, यहाँ पे क्या बोला गया था कि minus hundred is right side of minus fifty. नहीं भाई, ये स्टेटमेंट फॉल्स हो गया कि माइनस हंड्रेड किधर है, लेफ्ट साइड में है, राइट साइड में थोड़ी है, माइनस फिफ्टी है राइट साइड में तो, तो यानी कि ये जो स्टेटमेंट है बच्चों ये क्या हो गया आपका, गलत हो गया। तो आप लिखोगे फॉल्स, क्या लिखोगे, फॉल्स। और कंडीशन क्या लिखोगे कि minus fifty is greater than minus hundred, यानी कि माइनस फिफ्टी जो है बच्चों वो क्या है, ग्रेटर है माइनस हंड्रेड से, ठीक है। ये आप कंडीशन भी लिखोगे तो आप लिख सकते हो hence minus hundred lie to the left of minus hundred, यानी कि हंड्रेड जो होगा माइनस हंड्रेड वो माइनस फिफ्टी के लेफ्ट साइड में होगा, ठीक है। अच्छा, एक बार रफ करते हैं फिर आपको समझाते हैं क्वेश्चन नंबर सी, इसका पार्ट सी। तो सी में देखो बच्चों, इसमें आपसे बोला जा रहा है कि स्मॉलेस्ट नेगेटिव इंटीजर, देखो ये बोला जा रहा है कि smallest negative integer is minus one, कि माइनस वन जो है सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है, इंटीजर है, नेगेटिव इंटीजर की बात की जा रही है। देखो NumberLine में जीरो ये आता है, तो सबसे पहला नंबर क्या आता है, सबसे पहला नंबर माइनस वन आता है, फिर आता है माइनस टू, फिर आता है आपके पास माइनस थ्री। तो भाई राइट साइड में जो नंबर होता है बच्चों वो बड़ा होता है, ये मैं बार बार बोल रहा हूं आपको, याद रखना है। और जो लेफ्ट साइड में होता है छोटा होता है। तो ये बोला जा रहा है कि माइनस वन सबसे भाई क्या है, सबसे स्मॉलेस्ट है। नहीं भाई, minus one smallest negative number नहीं है, बल्कि ये ग्रेटर है, स्मॉलेस्ट नहीं है बल्कि ये क्या है, ग्रेटर है। तो यानी कि स्टेटमेंट क्या हो गया, फॉल्स हो गया। देखो मैंने यहां लिख भी दिया है, स्टेटमेंट हमारा फॉल्स हो गया। रीजन क्या है कि minus one is the greater negative integer है, स्मॉलेस्ट नहीं है, ग्रेटर है। तो ये आप लिख सकते हो फॉल्स स्टेटमेंट हो गया। <coughs> अब उसके बाद नेक्स्ट है डी पार्ट। डी में आपसे बोला जा रहा है कि minus twenty six is greater than minus twenty five. अरे भाई प्लस का नंबर होता तो, तो हम बोल देते कि भाई ट्वेंटी सिक्स बड़ा है ट्वेंटी फाइव से, या फिर बोल सकते हो twenty six is greater than twenty five. But जब नेगेटिव नंबर हो जाता है तो भाई इधर क्या होता है, पहले माइनस ट्वेंटी फाइव लिखते हैं इधर, उसके बाद इधर आता है माइनस ट्वेंटी सिक्स, यानी उल्टा होता है इसमें। तो आप ये बोल सकते हो कि भाई माइनस ट्वेंटी सिक्स जो है वो बड़ा नहीं है भाई, छोटा है माइनस ट्वेंटी फाइव से। देखो इधर पॉजिटिव नंबर की बात कर रहा था पहले मैं, अब नीचे किसके बारे में बता रहा हूँ, नेगेटिव, दोनों के आगे माइनस लगाया। तो आप ये बोलोगे कि माइनस ट्वेंटी फाइव क्या है, माइनस ट्वेंटी फाइव इससे बड़ा है, यानी कि आप ये बोलोगे माइनस ट्वेंटी सिक्स क्या है, स्मॉलर है, क्या है, स्मॉलर है। तो लिखोगे ये जो स्टेटमेंट है ग्रेटर जो लिखा था ये गलत है, ग्रेटर नहीं आएगा, स्मॉलर आना चाहिए था। तो आप लिखोगे फॉल्स, स्टेटमेंट क्या हो गया हमारा, फॉल्स, यानी गलत हो गया। Minus twenty six is the smallest, या फिर बोल सकते हो smaller than minus twenty five, ठीक है। यानी कि ये भी स्टेटमेंट आपका क्या हो गया, फॉल्स हो गया। तो I hope आपको ये क्वेश्चन नंबर नाइन समझ में आ गया होगा कि इसमें ट्रू एंड फॉल्स कैसे बताना है, कंडीशन लगा के बताना है।
ठीक है, चलो अब आ जाओ इस एक्सरसाइज का ये लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन। ठीक है, उसके बाद ये आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी। तो इसमें आपसे बोला जा रहा है draw a NumberLine and answer the following. एक NumberLine ड्रॉ करनी है और आंसर करना है। कितने पार्ट हैं? छोटे छोटे चार पार्ट हैं, तुरंत कर लेंगे अभी देखो। तो सबसे पहले आपसे बोला जा रहा है which number will we reach if we move four number to the minus two, four numbers to the right of minus two. अच्छा अच्छा, एक बार पहले NumberLine ड्रॉ ड्रॉ करोगे पहले, ठीक है। ये NumberLine हो गई आपके पास कि कौन सा नंबर है, माइनस फोर। माइनस फोर से आपको स्टार्ट करना है। कितने स्टेप मूव करना है? Four step. फर्स्ट स्टेप में आप गए माइनस वन के पास, सेकंड स्टेप में गए आप जीरो के पास, थर्ड स्टेप में आप गए प्लस वन के पास, और जब फोर्थ स्टेप आया, कौन सा स्टेप? फोर्थ स्टेप। तो फोर्थ स्टेप में बच्चों कहां पहुंचे आप? प्लस टू के पास पहुंच गए। तो आंसर क्या हो गया? प्लस टू हो गया आपके पास। तो आप लिख सकते हो if we move four number to the right of minus two, minus two के अगर राइट साइड में फोर टाइम्स मूव करेंगे तो हम क्या पहुंचेंगे? We will reach at plus two. हम लोग कहां पे पहुंचेंगे? प्लस टू के पास पहुंच जाएंगे। ठीक है, यानी कि प्लस टू है बच्चों आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये ड्रॉ भी करना है और इसे इस तरह से लिखना भी है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट देखो बी पार्ट। बी पार्ट में आपसे बोला जा रहा है विच नंबर विल रीच. अब हम किस नंबर के पास पहुंचेंगे इसके बारे में पूछा जा रहा है। Which number will we reach if we move five number. अब यहां पे फोर स्टेप मूव किया था, अब यहां पे कितने स्टेप मूव करना है? फाइव स्टेप मूव करना है। ठीक है, अच्छा फिर आगे बोला जा रहा है number to the left of one, left side जाना है भाई। अभी इस तरफ हम किधर किधर मूव कर रहे थे? राइट साइड में मूव कर रहे थे बच्चों। ठीक है, यहां देखो हम लोग किस तरफ मूव कर रहे थे? राइट साइड में जा रहे थे, लेकिन अब क्या करना है, हमें लेफ्ट साइड में जाना है, प्लस वन के लेफ्ट साइड में। ठीक है, कितनी बार जाना है? पांच स्टेप जाना है। तो पहले चलो भाई सोल्यूशन करते हैं। तो ये इस तरह से पहले बच्चों क्या करोगे, इसे ड्रॉ कर लोगे। ड्रॉ करने के बाद पहले तो ड्रॉ करोगे वन, ये आ गया आपके पास वन। कितने स्टेप मूव करना है हमें? फाइव स्टेप, फाइव मूव करना है, फाइव स्टेप लेने हैं। ठीक है, कौन से डायरेक्शन में? लेफ्ट डायरेक्शन में। ठीक है, कौन से डायरेक्शन? लेफ्ट डायरेक्शन में। तो प्लस वन से स्टार्ट किया तो पहले एक स्टेप में आया जीरो आ जाओगे, जीरो के बाद सेकंड स्टेप जब आपका आएगा तो माइनस वन पे आ जाओगे, थर्ड स्टेप में माइनस टू पे आ जाओगे, फोर्थ स्टेप में माइनस थ्री पे आ जाओगे, और फोर के बाद जब फिफ्थ स्टेप आएगा बच्चों तब आप आ जाओगे माइनस फोर पे। यानी कि फिफ्थ स्टेप पे अगर मैं बात करूं, फिफ्थ स्टेप पे कहां पे आ जाओगे? फिफ्थ स्टेप पे आ जाओगे माइनस फोर पे आ जाओगे। ठीक है, किस पे आओगे? माइनस फोर पे आ जाओगे। तो माइनस फोर तो आपका आंसर हो जाएगा, और आंसर लिखोगे कुछ इस तरह से, if we move five numbers, if we move five number to the left of one, one के लेफ्ट साइड में अगर फाइव मूव करेंगे हम, we will reach at minus four. हम कहां पहुंच जाएंगे? माइनस फोर पे हम लोग पहुंच जाएंगे। ठीक है, तो ये हो गया बच्चों आपका बी का आंसर। अच्छा, अब देखते हैं भाई सी पार्ट देखते हैं, सी में आपसे क्या पूछा जा रहा है।
तो सी में आपसे बच्चों पूछा जा रहा है <coughs> if we are at minus eight, हम लोग कहां पर है, माइनस एट पे है। दोबारा सुनो, if we are at minus eight on the NumberLine, in which direction should we move to reach minus thirteen. Minus eight पे हम लोग हैं और हमें जाना किस तरफ है, माइनस थर्टीन पे जाना है। तो भी नेगेटिव नंबर है भाई दोनों, माइनस एट भी नेगेटिव है, माइनस थर्टीन भी नेगेटिव है, तो कौन से डायरेक्शन पे जाओगे, लेफ्ट साइड पे जाओगे। ठीक है, इसे ड्रॉ भी करना है, कैसे जरा देखो भाई, इस तरह से करेंगे। देखो माइनस एट ये आप ये इधर ड्रॉ कर लोगे माइनस एट, ठीक है, और उसके बाद एट के बाद सारी काउंटिंग लिख सकते हो आप। ठीक है, एट के बाद जितनी काउंटिंग है, एट के बाद आप लिख सकते हो नाइन लिख सकते हो, नाइन मिस हो गया ना मुझसे लगता है, हाँ नाइन लिख सकते हो, फिर टेन, फिर इलेवन, फिर ट्वेल्व, कहाँ तक जाना है हमें माइनस एक, देखो ये एक स्टेप माइनस एट के बाद माइनस नाइन आ जाएगा, या फिर माइनस नाइन के बाद ऐसा करता हूँ मैं एट को इधर बना देता हूँ, माइनस एट को, फिर इसको माइनस नाइन बना देता हूँ, minus nine, minus ten, minus eleven, minus twelve, minus thirteen. ठीक है, इस तरह से बच्चों हो गया। तो भाई आप कितने स्टेप में पहुंचोगे थर्टीन, तो आप लिख सकते हो बच्चों, जैसे मैंने यहाँ लिखा है कि minus thirteen lies on the left side. Minus thirteen कहाँ पे होगा, लेफ्ट साइड में होगा। थोड़ा सा इस डायग्राम को थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर लोगे। मॉडिफिकेशन क्या करना है इसके अंदर बता रहा हूँ, एक मिनट दोबारा देखो भाई। मॉडिफिकेशन इस, इसके अंदर करना है आपको इस तरह से। ये जो नंबर है यहाँ पे भाई, ये जो एट लिख दिया मैंने, यहाँ पे आपको करना है नाइन, माइनस नाइन कर लेना, और इसके आगे यहाँ पे बना लोगे माइनस एट बना लोगे। I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि माइनस एट इधर बना लोगे, ठीक है, और उसके बाद माइनस नाइन, तो भाई माइनस नाइन, फिर ये माइनस टेन, माइनस इलेवन, फिर माइनस ट्वेल्व और माइनस थर्टीन हो जाएगा। तो भाई किस तरफ मूव कर रहे हैं हम लोग, हम लोग जो मूव कर रहे हैं एट से अगर मुझे थर्टीन तक जाना है बच्चों, तो मैं किस डायरेक्शन में जा रहा हूं, लेफ्ट डायरेक्शन में जा रहा हूं। तो आप लिख सकते हो minus thirteen lie to the left of minus eight, minus eight के लेफ्ट साइड में ये नंबर आएगा माइनस थर्टीन, ठीक है। Hence we should move toward the left direction. हमें कौन से डायरेक्शन मूव करना चाहिए, लेफ्ट डायरेक्शन की तरफ हमें मूव करना चाहिए। थोड़ा सा ये डायग्राम रेक्टिफाई कर लेना बच्चों, ठीक है। चलो अब देखते हैं लास्ट पार्ट, और ये आपकी एक्सरसाइज हो जाएगी अब कंप्लीट। इसमें आपसे बोला जा रहा है if we are at minus six, minus six के ऊपर हम लोग हैं on the NumberLine, in which direction should we move to reach minus one. Minus one पे जाना है, माइनस सिक्स पे हम लोग हैं और माइनस वन पे जाना है। कैसे करेंगे, चलो देखो भाई, माइनस वन हम लोग कहां पर है, माइनस वन पे है, नहीं माइनस सिक्स पे है भाई हम लोग, ठीक है। हम लोग कहां पर है, माइनस सिक्स पे हम लोग, at minus six we are We are at minus six, minus six पे है, और जाना क्या है हमें, माइनस वन पे जाना है, एट माइनस वन पे जाना है। तो देखो भाई अब कौन से डायरेक्शन जा रहा है ये, राइट साइड में। क्यों? क्योंकि भाई माइनस वन जो है ग्रेटर है। तो ये देखो हम लोग किस तरफ मूव कर रहे हैं, माइनस सिक्स से माइनस फाइव पे आएंगे, माइनस फाइव के बाद माइनस फोर पे आएंगे, फिर माइनस थ्री पे आएंगे, फिर माइनस टू पे आएंगे और उसके बाद हमारा आ जाएगा माइनस वन। तो हमने किस डायरेक्शन मूव किया बच्चों, राइट डायरेक्शन में हम लोगों ने मूवमेंट करी अपने। तो आप लिख सकते हो <coughs> minus one lie to the right of minus six. Minus one जो होगा वो किस किस डायरेक्शन में लाई करेगा, राइट डायरेक्शन में लाई करेगा ऑन द NumberLine. तो आप फाइनली आंसर लिखते हो, so we should move towards the right direction. हमें कौन से डायरेक्शन में मूव करना पड़ेगा, राइट डायरेक्शन की तरफ हमें मूव करना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, तो ये था बच्चों आपकी एक्सरसाइज 6.1 और 6.1 हम लोगों ने दो चैप्टर दो बार दो वीडियो में हमें इसे कंप्लीट किया है। अगर किसी ने अभी तक इसका पार्ट वन नहीं देखा है, 6.1 का पार्ट वन नहीं देखा है बच्चों, तो भाई लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से देख सकते हो। इसके अलावा Maths की जितनी भी वीडियो है, सारी वीडियो एक्सरसाइज 1.1 से लेकर के भाई 6.1 तक की जितनी भी एक्सरसाइज है, सारी एक्सरसाइज का लिंक इस डिस्क्रिप्शन के, यानी कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। इसके अलावा आप लोग मेरा इस FriendsPreparation चैनल का भाई भाई टेलीग्राम ग्रुप भी है, वहां आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो ताकि आपको बाकी अपडेट मिल सके। ठीक है, तो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर करना। ठीक है, चलो एक छोटा सा क्वेश्चन आप लोगों को देके जाता हूं कि देख ये समझने के लिए भी आपको क्वेश्चन समझ में आया या नहीं आया। आप लोग मुझे ये बताना, ये जो चैप्टर मैंने आपका इंटीजर स्टार्ट किया है, ठीक है, इंटीजर, भाई इंटीजर में आपने ये बताना कि भाई इंटीजर जो बच्चों होता है, ठीक है, इंटीजर के बारे में ये बताना कि भाई इंटीजर जो होता है और जो और, और जो प्राइम नंबर होता है, Integers और प्राइम नंबर, इनके बीच में क्या डिफरेंस होता है। ठीक है, इंटीजर क्या होते हैं आपको ये बताना है, और उसके अलावा जो प्राइम नंबर्स होते हैं वो क्या होते हैं, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है, इनके बारे में आपको बताना है भाई। ठीक है, कमेंट बॉक्स में तो जरूर बताएं। एक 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 या दो एग्जाम्पल आप लोग इंटीजर, दो एग्जाम्पल आप इंटीजर के दे देना, दो एग्जाम्पल आप प्राइम नंबर के दे देना। ठीक है, बस इतना करना है आपको। ठीक है, चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो में इतना ही है, और चैनल सब्सक्राइब कर लो अगर पहली बार देख रहे हो तो, और अपने दोस्तों में से वीडियो को जरूर शेयर करना। ठीक है, चलो फिर बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में FriendsPreparation यूट्यूब चैनल पर।